हेलो स्टूदिन्स मैं डॉक्टर रितु माथुर आज आपके साथ इन और्गनिक केमिस्ट्री का चैप्टर त्योरीज ओफ कोडिनेशन केमपाउंट्स का फर्स्ट पार्ट डिसकस करूंगी आज के लेक्चर में हम ट्रांजीशन मिटल कॉम्प्लेक्स के लिए सईयो जकता बंद से धांत के मेन पॉस्टुलेट्स डिसकस करेंगे वालन्स बॉन्ट थियोरी आप बहुत डीटेल में अपनी पिछली कक्षा में पढ़ चुके हैं तो आज जो हम डिसकस कर रहे हैं वो वी बी टी के वो पॉइंट्स हैं जो की transition metal complexes के bonding से related हैं हमें मालूम है कि एक complex कैसे बनता है तो metal और legends के बीच में अगर bonding होती है तो संकुल का निर्मान होता है पॉस्टुलेट नमबर 2 में हम यह समझ सकते हैं कि metal और legends के बीच का बंद कैसा होता है तो जो legends है उस पर lone pair of electrons हो सकते है और जो metal है उस पर खाली डीकक्षक हो सकती है तब ligands अपने electron युग्म को धातु आयन को डोनेट कर सकता है यानि कि ligand से lone pair metal तक जाए और इस तरहें जो बंद बंता है वो उपसायों जग बंद कहलाता है तो आप यहाँ देख रहे हैं तीसरे पॉइंट में कि metal की तरफ ligand से एक arrow है ligand पर lone pair of electron है जो कि metal को डोनेट किया जा रहा है और यह जो बंद बंद रहा है यह एक सिगमा बंद है क्योंकि ligand electron pair donate कर रहा है इसलिए इसको donor या data कहते हैं जबकि metal जो है वो इन electron pairs को accept कर रहा है इसलिए यह acceptor या ग्राही कहलाता है अब स्थिती यह है कि अगर ligand से lone pair का donation हो रहा है तो धातू iron या धातू atom के पास उन electron pairs को grant करने के लिए खाली hybrid कक्षक होने चाहिए तो आप देखिए यहां point number 4 कि धातू iron के पास ligand से electron pair ग्रहन करने के लिए vacant hybrid orbitals होने चाहिए और यह जो hybrid orbitals हैं जो खाली होंगे vacant होंगे यह सभी समान उर्जा और जामिती के होने चाहिए यानि सभी जो कक्षक हैं उनकी energy एक बराबर होने चाहिए अब next point number 6 में आप देखें कि metal iron बंधन के लिए यानि bonding के लिए vacant कक्षक उपलब्द करा रहा है तो अब अगर एक metal iron एक से ज्यादा कक्षक उपलब्द कराता है तो उतने ही bonds वो लिगेंड के साथ बना सकता है इसलिए अगर किसी metal की जो सामाने संयोजगता है वो कम है even then वो बहुत से लिगेंड के साथ bonding कर सकता है तो जो हमारे मन में ये एक खयाल आता है कि metal जो है वो 3, 4, 5 या 6 लिगेंड के साथ bonding कैसे कर सकता है जबकि इसकी खुद की संयोजगता कम है तो उसका अंसर हम इसी तरह से करेंगे कि क्योंकि वो metal आयन जो है वो कई रिक्त डी कक्षक या hybrid orbitals उपलब्द करा रहा है इसलिए उसकी एक से ज्यादा लीगेंड के साथ bonding संभव है और इसलिए जो metal का coordination number या समनवय संख्या है वो काफी अधिक हो सकती है किसी भी संकुल में तो इसमें अब मैंने एक आपको नई टर्म दी coordination number या समनवय संख्या तो वो क्या होगी कि metal या metal आयन, metal का atom या metal आयन जो भी उस complex के अंदर participate कर रहा है उसमें जितने vacant hybrid orbitals हैं उतने ही वो उपसौसयों जगबन बना सकता है यानि कि उतने ही लीगेंड के साथ वो बंधन कर सक आता है और यह जो नंबर है वो कहलाता है समनवय संख्या या coordination number या cn अब आप देखिए कि जो valence bond theory का जो main आधार है वो है संकरण या hybridization hybridization आप detail में पढ़ चुके हैं तो यहां हम उसको revise कर रहे हैं quick revision तो point number 8 आप देखिए संकरण के लिए हमें ns कक्षक चाहिए यानी कि जो बाहरी n कक्षक है और साथी साथ n-1d कक्षक के भी आवईशक्ता है campaign अब हम यह मानते हैं कि जो ns कक्षक हैं जो outermost कक्षक हैं वो रिक्थ हैं लेकिन जो penalty made यानी एक अंधर वाले ड कक्षक हैं n-1d कक्षक वो रिक्थ नहीं है आवईशक नहीं है कि हर स्थि तो इन N-1 D कक्षकों को वेकिंट कराने के लिए रिक्त कराने के लिए हमें इलेक्ट्रॉन्स का रियरेंजमेंट या पुनर्विन्यास करना पड़ता है जैसे कि अगर जो D कक्षक हैं वो 5 हैं और 5ों D कक्षक के अंदर ईलेक्ट्रॉन्स भरे हुए हैं तो अब क्या होगा? हमें उन D कक्षकों में से कुछ जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनका पुनर्विन्यास या रियरेंजमेंट करा करके जो D orbitals खाली करने पड़ेंगे या हम उन इलेक्ट्रॉन्स को उच्छ उर्जा के कक्षकों में ट्रांसफर कर दें, तो किसी भी स्थिती में हमें N-1D कक्षकों को रिक्त करना होगा, अब ये जो कक्षक रिक्त हो गए, ये संकरित होकर के नए कक्षक बनाते हैं, और वो जो संकरित कक्षक हैं, वो समान उर जाके होते हैं, ट्रांजिशन मेटल के कॉंप्लेक्स में जो समान संकरिन हैं, वो कौन-कौन से होते हैं, SP3, DSP2, DSP3, D2-SP3 और SP3-D2, इनके अलावा SP और SP2 संकरिन भी आप अपनी पुरानी क्लास में पढ़ चोके हैं, अब मेटल के पास जो खाली कक्षक हैं, उनका लीगेंड के भरेवे कक्षकों के साथ अतिवियापन होता है, यानि कि आप देखिए, पॉइंट नमबर 3, मेटल और लीगेंड के बीच में सिग्मा बंद किस तरह से बनता है, कि लीगेंड के पास इलेक्टरॉन पैर है और मेटल के पास खाली कक्षक हैं, तो इन दोनों के जो कक्षक हैं, उनमें अतिवियापन होता है, और स्थाई कक्षक बनते हैं, अब आप यहाँ ये टेबल देखिए, इस टेबल में हमने संकरण और जो जो मैटरी है, कॉम्पलेक्स की, कॉम्पलेक्स कंपाउंड की उनको क्लैसिफाई किया है, तो सिरफ एक टेबल देख करके, आप पूरा संकरण, समन्वे संख्या और जियामिती को समझ सकते हैं, तो यहाँ फ़र्स्ट कॉम्पलेक्स की समन्वे संख्या लिखी है, यानि ये वो संख्या है, जितने लिगेंड्स उस मेटल के साथ बॉन्डिंग करते हैं, सेकंड कॉलम में हमने उन समन्वे संख्या के करिस्पॉंडिंग जो संकरण हो सकते हैं, वो लेखे हैं, और तीसरे कॉलम में हमने इस संकरन से related geometry और उसका बंधकून लिखा है तो देखिए आप सबसे पहले coordination नंबर अगर 2 है तो संकरन संभव होगा SP और SP संकरन होने पर ज्यामिती होगी रेखिये या linear और जो bond angle है वो 180 degree होगा coordination नंबर अगर 3 है तो संकरन SP2 संभव है SP2 संकरन में आप देख रहे हैं कि 3 संकरत कक्षक है coordination नंबर 3 है संकरत कक्षक कितने आ रहे हैं 1S और 2P यानि टोटल 3 और ज्यामिती कौन सी होगी त्रबुजी है यानि कि trigonal planar एक त्रबुज की तरह की ज्यामिती होगी और जो bond angle है वो होगा 120 degree coordination नंबर अगर 4 है तो इसके लिए 2 तरह के संकरन संभव हैं पहला DSP2 यानि एक कक्षक D का एक S orbital और 2P से आएंगे यानि इस तरह से ये 4 संकरत कक्षक बनेंगे क्योंकि coordination नंबर 4 है और इस स्थिती में हमारी ज्यामिती होगी वर्गाकार संतलिय या square planar और bond angle होगा 90 degree coordination नंबर 4 में अगर सभी D कक्षक भरेवे हैं यानि कि उन्हें हम किसी विस्थिती में वैकें नहीं कर सकते यानि D10 विन्यास है तब D कक्षक संकरन में भाग नहीं ले पाएंगे और अब जो संभव है संकरन वो होगा SP3 यानि कि A कक्षक S का और तीन P से और इस तरह से चार संकरत कक्षक बन जाएंगे coordination नंबर 4 है और हमारी जामिती होगी चतुश्वालकी है या tetrahedral और bond angle होगा 109 degree 28 minute अगर coordination नंबर 5 है तब 5 coordination नंबर में संकरन होगा DSP3 लेकिन यहाँ पर जामिती दो तरह के संभव है तो आप देखिए कि अगर coordination नंबर 4 है तो एक स्टिती ऐसी हो सकती है कि एक त्रिबुज हो और यानि कि त्रिबुज के बीच में यानि एक त्रिबुज और एक लिगेंड ऊपर और एक लिगेंड नीचे ऐसे पांच लिगेंड उसके जुड़ जाएंगे और बॉंड एंगल होगा 120 डिग्री और 90 डिग्री इसी तरह से coordination नंबर 5 में एक और जामिती संबव है वो है वर्गा का पिरामिड है यानि कि वर्ग के सेंटर में मेटल हो जाए चारों कौनों पर चार लिगेंड आ जाए और एक लिगेंड उसके ऊपर यानि एक वर्ग बन जाए और एक उसके उप पर परेमड बन जाए तो यह हम कहते हैं स्क्वायर परामिड और जो बांड एंगल होगा वो होगा 90 अब हम बात करते हैं कोड़नेशन नंबर 6 की तो आप यहां इस टेबल में देख रहे हैं कि कोड़नेशन नंबर 6 दो बार लिखा गया है संकरन जो है वो पहली सिती में हम 90 कक्षक अश्टफल कियें और 3 P में तो यह तो यह जामिती हो गई लेकिन क्योंकि अंधर वाली D काक्षक काम में जो हुआ इसलिए इनहे हम कहेंगे आंतर कक्षक अश्टफ़ लगी है और हम इसका hybridization लेखेंगे D2-SP3 पहले हमने D कक्षक लेखे हैं और English में हम इने कहते हैं Inner Orbital Octahodal Complexes और इनमें Bond Angle होगा 90 degrees और 180 degrees दूसरे स्थिति यह है कि संकरन होगा SP3-D2 यनि कि आप यहां देख रहे हैं कि बाहर वाले D कक्षक काम में आ रहे हैं Coordination number वही 6 है और यहां हम इनको कहते हैं बाहर कक्षक अश्टफ़लकिय संकुल Outer Orbital Octahedral Complexes और इसमें जो Bond Angle है वो होगा 90 degrees और 180 degrees तो यहां एक चीज़ यह बताने की है कि आज हम सिरफ इसके जो संकरण है उनके main points ही देख रहे हैं डीटेल में हम जैसे जैसे आगे examples आते जाएंगे आपको समझाते जाएंगे Next यहां आपको यह बताया था कि लीगेंड के पास electron pair है lone pair of electron है जो कि वो metal को donate कर सकता है और इस तरहें से जो बंद बनता है वो बनता है सिगमा बंद सिगमा बंद बनने पर आप यहां देख रहे हैं कि metal के उपर electron pair जा रहा है वहां electrons की जो density है वो बढ़ रही है अब ऐसा नहीं है कि metal के साथ केवल एक ही ligand इस तरहें का bond बनाए जितनी उस metal की समनवय संख्या है उतने ligands सभी इस तरह से electron pair को donate करेंगे तो आप सोच कर देखिए कि metal पर अत्यदिक धुरुवता आ जाएगी यानि कि अगर उसका coordination number 4 है तो 4 ligands उसको electron pair देंगे अगर coordination number 5 है तो 5 ligands देंगे 6 है तो 6 ligands उसको electron pair देंगे तो हम यह कह सकते हैं कि metal पर negative charge का accumulation हो जाएगा point number 9 आप यहाँ पर देखिए अगर इतना negative charge इस metal पर इकठा हो जाएगा तो हमें लगेगा कि संकुल अस्थाई होना चाहिए लेकिन संकुल स्थाई होता है इसका यह तात्पर है कि कोई और process कोई और प्रक्रिया भी साथ में काम कर रही है तो वो प्रक्रिया क्या है वो हम point number 10 से इसको समझ सकते हैं वो प्रक्रिया कहलाती है पश्च बंधन या back bonding अब आप देखिए हमने यहाँ यह mention किया है कि metal के पास में ऐसा तो नहीं आवशक की किवल रिक्त संकरित कक्षक ही हो metal के पास अपने भरेवेडी कक्षक भी हो सकते हैं और लीगेंड के पास में खाली पाई कक्षक हो सकते हैं तो अब क्या होगा कि यह metal अपने भरेवेडी कक्षक से electrons उल्टी direction में लीगेंड की तरफ डोनेट करेगा और लीगेंड के जो खाली पाई कक्षक हैं वो उसको accept करेंगे यानि कि अब जो बंधन है वो उल्टी direction में जा रहा है इसलिए हमने इसको बोला पश्च बंधन या backbonding और अब जो बंनने वाला बंध है वो है πाई बंध और इस तरह से मैटल पर जो excess negative charge या electron घनत्व या electron density इकठा हो गई थी सिग्मा बंध बनने की वज़े से वो उल्टी direction में electrons को डोनेट करने की वज़े से वापस transfer हो जाती है लीगेंड की तरफ और अब मैटल पर उतना अधिक electron charge या electron density नहीं रह जाती और इस से इस system में स्थायत्व आता है तो हम यह समझ सकते हैं कि back bonding की वज़े से जो excess negative charge मेटल पर इकठा होता है वो वापस disperse हो जाता है और लीगेंड की तरफ transfer हो जाता है और इस से system स्थाय हो जाता है उसका क्योंकि संकरन हमने अच्छे से discuss किया है तो हम यह कह सकते हैं कि जो polling थे उन्होंने इन संकलों की stereo chemistry बहुत अच्छे से explain की यानि कि अब हम इन complexes की shapes आसानी से समझा सकते हैं क्योंकि अब हम संकरन समझते हैं यानि संकरन द्वारा shapes हम बहुत आसानी से समझा सकते हैं और last point VBT का यह है कि जब कभी हम bonding के बात करते हैं तो हम यह देख सकते हैं कि metal के पास उसको मतब उस complex में metal के पास जो electrons हैं वो paired हैं या unpaired हैं अगर metal complex में metal के पास unpaired electrons हैं तो वो अनु चुम्ब किये होगा और अगर सभी electrons paired हैं तो वो प्रती चुम्ब किये होगा तो इस तरह से हम VBT या वालंस बांट थियोरी के main postulates हमने किये और इसके बाद इसकी limitations और कुछ examples जो हैं वो हम अगले lecture में discuss करेंगे Thank you